सभी दिव्यांग मित्रों का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, सभी दिव्यांगजनों से एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल से जुड़ जाए और हमारे चैनल के हर एक वीडियो को अपने जितने भी दिव्यांग साथी है उन सभी लोगों में शेयर अवश्य करें, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को जो जो लेटेस्ट अपडेट आती है, आप सभी लोगों से रिलेटेड, दिव्यांगजनों से रिलेटेड नए नए योजनाओं के हर प्रकार की जानकारी आपको हमारे चैनल की तरफ से मिलती है। तो दोस्तों, अभी दिव्यांगजनों से रिलेटेड एक न्यूज़ आ रही है जो कि बोकारो ज़िले के दैनिक भास्कर संस्करण में आपका 21 दो 2022 के डेट में प्रकाशित हुई है। तो दोस्तों, आप लोगों को जैसे पता है कि दिव्यांगजनों का जो पेंशन का जो स्कीम है वो लगभग हर स्टेट में बहुत ही ख़राब चल रहा है और कहीं-कहीं तो दोस्तों बहुत ही ख़राब पेंशन की स्थिति है। बहुत सारे दिव्यांगजन ऐसे हैं जो जिनको पेंशन नहीं मिलता है। बहुत सारे दिव्यांगजन ऐसे हैं जो कि अप्लाई किए हुए हैं, बहुत साल हो गया, दो साल, तीन साल, चार साल, लेकिन उन लोग का पेंशन पास नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों, पूरी खबर में चलते हैं। तो दोस्तों, आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो, ये आपका दैनिक भास्कर का बोकारो संस्करण आपके सामने है। और चलिए पूरी खबर को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर वृद्धा, विधवा व विकलांग जनों को पेंशन नहीं मिली तो चंद्रपुरा प्रखंड कार्यालय के पास धरना, कैलाश। तो दोस्तों, एक समाज सेवी है कैलाश जी, उन्होंने पूरा डिसाइड कर लिया है कि अगर वृद्धा, विधवा और विकलांगजनों की पेंशन नहीं मिली तो चंद्रपुरा प्रखंड, दोस्तों आपको सबको बता देना चाहते हैं, चंद्रपुरा प्रखंड जो चंद्रपुरा ब्लॉक है वो आपका बोकारो ज़िले झारखंड में बिलोंग करता है। तो इस ब्लॉक में बहुत सारे दिव्यांगजन का, बहुत सारे वृद्धा लोग का जो पेंशन है वो अटका हुआ है। जो अधिकारी है वो बहुत ही सुस्त काम करते हैं और दिव्यांगजनों के प्रति बिल्कुल ही संवेदन नहीं है। तो चलिए चलते हैं डिटेल में। तो देखिए यहाँ पर स्थानीय प्रखंड के तारानारी पंचायत के पुराना पंचायत भवन के समक्ष प्रखंड स्तरीय पेंशनधारियों की बैठक हुई। अध्यक्षता लखन महतो ने किया। बैठक में काफ़ी संख्या में वृद्धा, विधवा, विकलांग पेंशनधारी महिला व पुरुष उपस्थित थे। इस दौरान कैलाश गिरी ने कहा कि सितंबर माह से वृद्धा, विधवा व विकलांग को पेंशन नहीं मिल रहा है। इसमें पेंशनधारियों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कई पेंशनधारी पेंशन की राशि से ही दवा आदि जरूरत की सामानें खरीदते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को जैसे पता है कि बहुत सारे दिव्यांगजन हैं जो जिनका स्थिति जो बहुत ही ख़राब है, उनके पास इतना पैसा भी नहीं है कि अपने लिए ज़रूरत की चीज़ें खरीदे, दवाई खरीदे या फिर कुछ भी काम करे। तो इसके प्रति दोस्तों एक वहाँ पर मीटिंग हुई और उसमें क्या डिसाइड हुआ, किस तरह से बातें हुई, इसकी जानकारी के लिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर तो पेंशन की मांग करते लोग, तो दोस्तों आप लोग देख रहे हो स्क्रीन पे, तो इतने सारे दिव्यांगजन वहाँ पर वृद्धा लोग जो पेंशनधारी है वो इकट्ठा हुए और इन्होंने मांग रखी कि हमारा पेंशन समय पे मिल जाना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं खबर में, तो देखिए यहाँ पर उनके समक्ष कई प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो गई है। उन्होंने झारखंड सरकार से अविलंब बकाया पेंशन की राशि भुगतान करने की मांग किया है, वरना पेंशनधारी प्रखंड कार्यालय में धरना देने विवश होंगे। तो दोस्तों इन्होंने चेतावनी दे दी है सरकार को, झारखंड सरकार को, कि अगर आप हमारा पेंशन जो भी बकाया है उसको जल्द से जल्द क्लियर कर दीजिए। अगर आप क्लियर नहीं करते हैं तो हम विवश है कि हम जो ब्लॉक कार्यालय है चंद्रपुरा का, तो वहाँ पर हम धरना दे दें। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर, तो साथ ही उन्होंने केंद्र व राज्य सरकार से पेंशनधारियों की पेंशन राशि 1500 करने व प्रतिमाह भुगतान करने की मांग किया है। वहीं वृद्धा व विधवा महिला मेनुआ देवी, सावित्री देवी, कलावती देवी, सुगा देवी समेत अन्य लोगों ने झारखंड सरकार से बकाया पेंशन अविलंब भुगतान करने की मांग किया है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें कि आप लोग का जो लड़ाई है, आप लोग की जो समस्याएं हैं, अगर आप सोचेंगे कोई मंत्री या फिर कोई विधायक आके आप लोगों का मदद करेगा, आपकी बातों को रखेगा संसद में, तो बिल्कुल ही आप भूल जाइए। ये एक तरह की लड़ाई है दोस्तों, जहां पर आप सभी लोगों को एकजुट होकर आना पड़ेगा। और अपने डिस्ट्रिक्ट में आप देखिए कि अपने डिस्ट्रिक्ट में कितने दिव्यांगजन हैं, उन लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप बनाइए और आप लोग समय समय पर मीटिंग कीजिए। अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम होता है और सक्षम है कोई अगर देने में या कोई हेल्प करने में, तो एक दूसरे की हेल्प कीजिए। अगर किसी को कुछ अवहेलना या फिर कुछ ऐसा चीज़ फेस होता है समाज में जो कि बिल्कुल ही प्रतिकूल है दिव्यांग के प्रति, तो आप लोग उनके लिए आवाज़ उठाइए। और समय आने पे अगर धरना भी करना पड़े या कहीं जुलूस भी निकालना पड़े किसी के खिलाफ, तो पीछे बिल्कुल ना आइए। तो इन सभी चीज़ों को तभी सार्थक, तभी आगे बढ़ सकता है जब आप सभी लोगों में यूनिटी होगी। क्योंकि मैं करीबन 4-5 साल से आप सभी लोगों से जुड़ा हूँ, हर प्रकार की जानकारियाँ देता हूँ और लगभग 10 से 20 हज़ार दिव्यांगजन मेरे कांटेक्ट में है। लेकिन मैंने इन पाँच छः सालों में देखा कि दिव्यांगजनों में आपस में जो एकजुटता होती है, जो यूनिटी होती है, वो बहुत ही कम है। शायद किन्हीं किन्हीं लोगों को मेरी बात बुरी लगे, बट ये बिल्कुल एक फैक्ट है। मैं खुद इस चीज़ों को देखकर, इतने सालों में देखकर ये अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगी तो बहुत अच्छी बात, आपका दिल से धन्यवाद। और अगर आपको मेरी बातें कुछ बुरी लगी तो मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। तो दोस्तों चलिए इन्हीं चंद शब्दों के साथ आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा। और आप लोग की लड़ाई है तो आप लोगों की लड़ाई को मैं इसको और भी सार्थक बनाऊंगा, जो भी हेल्प बने मैं ज़रूर करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय दिव्यांग समाज।